टेस्ट में दिनीश कार्तिक की जगह विकेट कीपर बल्लेबाज के रूप में शामिल किये गए रिशब पंत ने अपने डेवी मैच में ही धमाका कर दिया है। बल्ले से कमाल के बाद पंत का विकेट की पिंग में भी जलवा देखने को मिला है। दरसल इंगलेंट की पहली पारी के दौरान जब भारतिय गेंदबाज विकेट चटका रहे थे तो उसमें इस युवा विकेट कीपर की भी एयम भूनी का थी। रिशब पंत ने विकेट के पीछे इंगलेंट के पांच बलेबाजों के कैच लपके थे। इसी के साथ पी रिशब पंत अपनी टेस्ट डेविकेट के पीछे पांच कैच लपकने वाले चौतिय भारतिय विकेट की पर बन रहे हैं। वही दूसरी और हौदिक पंध्याने नौटिंगम टेस्ट में इंगलेंट की पहली पारी के दौरान पांच विकेट लिए। उनके दमदार प्रदर्शन के कारण पांच मैचों की सीरीज में दो रिंग शूने सेकंड आगे चल रही इंगलिश टीम सिर्फ 161 रन पर धेर हो गई। इस दौरान पंध्याने कई रिकॉर्ड भी अपने नाम किये। हौदिक पंध्याने नौटिंगम में अपने पहले स्पैल में 5 ओवव में एक मीडन रखते हुए 24 रन देकर 5 विकेट लिए। जबकि उन्होंने 6 ओवव में 4.6 साथ एक उनामी रेट से गेंडबाजी की और 28 रन दिये साथ ही 5 विकेट चकाए। इससे पहले उन्होंने अब तक खेले 9 टेस्ट में सिर्फ 10 विकेट लिये थे। नौटिंगम में हौदिक ने जो रूट, जॉनी वेयर स्टोप, प्रिस वोक्स, आदिल राशिद और स्टूइट ब्रॉट को अपना शिकार बनाया। इस मैदान पर हौदिक भारत की तरफ से एक पारी में 5 विकेट लेने वाले तीसरे गिंदवाज बन रहे हैं। इससे पहले ऐसा जहीर खान और भुबनिश्वर कुमार कर चुके हैं। झाल